नमस्कार, आपका स्वागत है Stockology में। आज हम बात करने वाले हैं CAN FIN HOMES LTD के क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में। तो जिन्होंने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। तो अब हम देखेंगे रिजल्ट्स को। यहाँ पर जो आंकड़े दिए गए हैं वो हैं लाख में। बात करते हैं रिजल्ट के फॉर्मेट की। तो सबसे लास्ट में जो कॉलम दिया गया है वो सितंबर 21 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। सेकंड नंबर पर जो कॉलम दिया गया है वो जून 22 क्वार्टर के रिजल्ट हैं। और जो आंकड़े आपको सबसे पहले दिखाई दे रहे हैं वो है सितंबर 22 क्वार्टर के रिजल्ट। तो बात करते हैं first number point total income from operation की। तो सितंबर 21 क्वार्टर में छियालीस हज़ार सात सौ अट्ठासी दशमलव छः नौ लाख के टोटल इनकम थी। जून 22 क्वार्टर में इकसठ हज़ार एक सौ अंठावन दशमलव जीरो एक लाख की टोटल इनकम हुई और सितंबर 22 क्वार्टर में पैंसठ हज़ार सात सौ पचपन दशमलव दो आठ लाख की टोटल इनकम हुई है। तो टोटल इनकम की बात करें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस में हमें इकतालीस प्रतिशत इनकम में वृद्धि होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे आठ प्रतिशत इनकम में वृद्धि होते हुए नजर आ रही है। अब देखेंगे एक्सपेंडिचर को, सबसे नीचे दिए गए हैं टोटल एक्सपेंडिचर। सितंबर 21 क्वार्टर में उनतीस हज़ार आठ सौ चौरासी दशमलव एक नौ लाख के टोटल एक्सपेंडिचर थे। जून 22 क्वार्टर में उनतालीस हज़ार दो सौ नवासी दशमलव एक तीन लाख के टोटल एक्सपेंडिचर हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में पैंतालीस हज़ार चार सौ सत्तर दशमलव तीन नौ लाख के टोटल एक्सपेंडिचर हुए हैं। तो टोटल एक्सपेंडिचर को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बावन प्रतिशत की वृद्धि एक्सपेंडिचर में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे 16 प्रतिशत एक्सपेंडिचर बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट को, तो देखते हैं third number point profit before tax को। सितंबर 21 क्वार्टर में सोलह हज़ार नौ सौ चार दशमलव पाँच जीरो लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स थे। जून 22 क्वार्टर में इक्कीस हज़ार आठ सौ अड़सठ दशमलव आठ आठ लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में बीस हज़ार दो सौ चौरासी दशमलव आठ नौ लाख के प्रॉफिट बिफोर टैक्स हुए हैं। तो प्रॉफिट बिफोर टैक्स को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर 21 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे 20 प्रतिशत की वृद्धि प्रॉफिट बिफोर टैक्स में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में जून 22 क्वार्टर से सितंबर 22 क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे प्रॉफिट बिफोर टैक्स घटते हुए नजर आ रहे हैं। अब हम देखेंगे फिफ्थ नंबर पॉइंट को, नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स को, मतलब कंपनी के नेट प्रॉफिट को। तो सितंबर 21 क्वार्टर में बारह हज़ार तीन सौ तिरसठ दशमलव छह एक लाख के नेट प्रॉफिट थे। जून 22 क्वार्टर में सोलह हज़ार दो सौ इक्कीस दशमलव दो दो लाख के नेट प्रॉफिट हुए और सितंबर 22 क्वार्टर में चौदह हज़ार एक सौ इकहत्तर।
दशमलव एक सात लाख के नेट प्रॉफिट हुए हैं। तो नेट प्रॉफिट को देखें ईयर ऑन ईयर में सितंबर इक्कीस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पर पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि नेट प्रॉफिट में होते हुए दिखाई दे रही है। बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर में, जून बाईस क्वार्टर से सितंबर बाईस क्वार्टर में, तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे हमें नेट प्रॉफिट घटते हुए नजर आ रहे हैं। तो यहाँ पर ईयर ऑन ईयर प्रॉफिट बढ़े हैं जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर प्रॉफिट घटे हैं। ओवरऑल रिजल्ट्स की बात करें तो हमें कंपनी का ईयर ऑन ईयर परफॉर्मेंस बेहतर होते हुए दिखाई दे रहा है, कंपनी के प्रॉफिट बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, रिजल्ट काफी अच्छे आए हैं। धन्यवाद।